नमस्कार दोस्तों जैसा कि आप जानते होंगे शाओमी ने अपना जो मीबेंट टू है जो उन्हें चाइना में रॉंच करा था जून के अंदर और उसकी प्राइजिंग वहां रखी ती करीब 21-22 जॉलर पिसले कुछ महिने उसे लोगों का या इंडिया में बहुत इंट्रे की जी आपिसाय लोगों की फोतो है अब यहां पर साइड में MI का लोगो लगावा है हर जागा पीछे डीटेल्स की बात करें जो उन्होंने लिखी है MI Band 2 प्रोडक्ट मॉडल लिखा है कलार ब्रैक लिखा है इसके अंदर बता रिखा है कि चार्जिंग केबल यूजर गाइड MI Band Sensor Strap यह सब दे रिखा है इसके आपको आइपी 6-7 वाटर रिखा है इसके आपको आइपी 6-7 वाटर रिखा है रिखा है मिलता है इसके पानी में समर्ज कर सकते तो एक तरह से वाटर रेजिस्टेंट रॉटर प्रूफ नहीं है अब इसके अन बॉक्सिंग शुरू करते हैं अब इसके अंबोक्सिंग चालू कर रहे हैं अब पहले आपको अ को देते हैं हमने box खोल दिया अब इसकी में unit हम निकाल रहा है इसकी में unit ए ट्रेक करने के वह वह उस्थार निकाल लिए इसका strap निखाने पर बिखाल देते हैं अब strap के अंदर में unit fit कर देंगे यह अब हम इसका instruction manual निकाल दिया अब यूसर गाइड निकाल ली है अब हमने सारी शीदे बॉक्स निकाल लिए संबसे पहले मिलता ही मया है इसका इसका इयू थिए बता रहाए स्टेप सीडा है डिस्छे इसजेंस बता रहा है कैलोरी इस बता रहाր है फिर हाटरिट स्काृती ब्रेट ब्रक्टीसफ मेसर मेस करके चार्ज कर सकते हैं आराम से मिट्टु को यह निकाल के इसको चार्ज कर सकते हैं इसको शाहिए से लेप्टॉप से ही राइध करना होगा फिर हमार पूरा डेटा उससे सिंग होता है यह मैक्सिमम मैंद्टु इसको पूरी इंफॉर्मेशन बता रहें है अब लेस्टूर पर है मैं फिट के अप्लिकेशन इसको डाउनलोड करना है वह आपने डाउनलोड कर लिए इसके बाद अगरी करना है इसके तेमसें कंडिशन पर हमें अकाउंट बनाना पड़ेगा साइन इन का ऑप्शन दे रहे सब्सक्राइब कर दे रहें इसमें इसमें आपको अपने मैं अकाउंट से साउइन न करना पड़ता है और आपको अप्शन मिलते हैं यहां मैंने मेरी अकाउंट से साइन कर दिया अभी साइणिंग इन हो रहा है अब हमें basic information name, gender, year of birth, month of birth डालना है, अब इसके बाद हमें height डालनी है, weight डालना है, activity task जो हमें को set करना है वो डालना है, अब ये हो गया है, set हो गया है, अब हमें me band 2, me band के अंदरी आएगा, अब इसको bluetooth से pair करना है अब हमारा ये आज के steps बता रहा है, distance भी बता रहा है, अब हमारा sleep का data बता रहा है, weight भी बता रहा है, जो हमने इसमें डाल रहा है, अब हम play के अंदर जाएंगे, तो ये हमें alarm set करने का option देगा, कितने वज़े का हमको alarm set करना है, उस पर ये vibrate करेगा, इसके अलावा हमें app notification क option भी incoming call बताता है, कि incoming call पर ये vibrate होगा, हमें MI event के display पर notification से मिल जाएगा, तो इसके अलावा भी MI play के अंदर, हमें idle alert भी मिलता है, app notification के अलावा हमें idle alert मिलता है, जैसे हमें इतनी देर हम अगर कुछ काम नहीं करा, तो ये हमें vibrate करके, बता देगा, कि हमें इतनी देर से idle है, उसके साब से हो जाएगा, screen unlock के अभी हमें option मिलता है कि nearby device के अंदर, वो option हमारे android में होता है, उसके साब से कर सकते हैं, तो आभी हमें ये नहीं करेंगे, बाद में pair करके यूं कर सकते हैं, तो बहुत अच्छी application नहीं दिये है, और इसके अलावा, उसमें display में भी सारा data accurate अच्छी से बताता है, गूगल fit के साथ भी हम इसका integration कर सकता है, अगर हम ये application पसंद नहीं है, तो लास में मैं ये कहना चाहूँगा, अच्छा device बस इसको थोड़ी पहनने में problem आती है, तो मुझे उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और आप मेरे चैनल को like करेंगे, share करेंगे, subscribe करेंगे, धन्यवाद,